तिलंगाना में जैसे जैसे चुनाओ की तारीख नजदीक आ रही है वैसे वैसे सियासी पारा गर्माता जा रहा है जहां एक तरफ बीजेपी और एई-आई-माई-म एक दूसरे पर सियासी तीर छोड़ रहे हैं तो वहीं कॉंग्रेस अध्यक्ष बीजेपी को निशाने पर लेने के साथ सत्तारोड टियारेस के खिलाफ मकार भर रहे हैं आज उन्होंने सूबे में तीन रैलियों को सम्भोधित कर विरोधियों पर जम कर हमला बोला सूबे के सीयम पर भिष्टाचार का आरूप लगा कर कॉंग्रेस अध्यक्ष राहूल गांधी लगातार उन्हें अपने निशाने पर ले रहे हैं आज एक बार फिर राजी में ताबर तोड रैलियांकर राहूल ने भिष्ट करार दिया उन्होंने कहा कि तिलंगाना की जनता ने पांच साल पहले नयराजी का सपना देखा था वो सपना तो साकार हुआ लेकिन यहां की सरकार ने जनता के साथ धोखा किया है केसियार ने इतना प्रिष्टाचार किया है कि अब उनका नाम खाओ कमिशन राह हो चुका है राहुन ने कहा कि राजी के उपर कर्ज है लेकिन केसियार के बेटे के आमदनी चारगुनी बढ़ी है केसियार आराम से 300 करोड रुपए के घर में रहते हैं लेकिन अब तक जनता से घर देने के बाते को पूरा नहीं किया है विरोधियों पर बरसने के साथ कॉंगरेस अध्यक्ष ने चीत के हुंकार भरती हुए कहा कि इस चुनाओं में हम बीजेपी, टी आरेस और एई-मायम की पार्टनर्शिप तोड़ देंगे पहले हम बी और सी टीम यानि टीम और एई-मायम को हराएंगे और फिर 2019 में एटिम यानि बीजेपी को हराएंगे बीजेपी और सत्ता रूट टी आरेस पर जुबानी बार करने के साथ-साथ उन्होंने रोड़ शो निकार कर अपना दम भी दिखाया इस दोरान उनके साथ आंद्रप्रदेश के सियम चंद्रबाबु नाइडू भी मौजूद थे इस दोस्ती से महागडवंधन के संकेत मिल रहे हैं खैर 2019 में क्या होगा या आने वाले कुछ वक्त में साफ हो जाएगा लेकिन अभी तो नजरे 11 दिसम्बर पर टिकी हैं तब देखना होगा कि ये महागडवंधन दक्षुन में दमदार साफित को गाया फिर बेदम दीबी लाइव परिपोर्ट